फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhawan study point के अंदर। दोस्तों, इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं टॉप फाइव Government job जो कि आपकी सितंबर मंथ के अंदर रिलीज की गई है, ठीक है। और इनकी क्या लास्ट डेट रहेगी, इनकी क्या प्रोसेस रहेगी, क्या इसमें क्वालिफिकेशन रहेगी, क्या इनकी आपकी एग्जाम फीस रहेगी और आपकी एग्जाम डेट क्या रहेगी, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप चाहते हैं कि latest government job के बारे में आपको अपडेट मिलती रहे और कोई भी वैकेंसी आपसे नहीं छूटे, जो कि आप लोग यहाँ पर जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं Government job, आप लोग आपको पता होगा कि इस वक्त Government job का कितना बड़ा रोल है, क्योंकि कोरोना में जो प्राइवेट job वाले थे वो सारे के सारे यहाँ पर उनके धंधे वगैरह ठप हो गए थे, लेकिन Government job भी एक ऐसा सेक्टर था जिसके अंदर उनको मंथली आपकी सैलरी आ रही थी, ठीक है। तो आपको कोई भी Government job जो है आपको मिस नहीं करनी है। तो हम लोग बात करने वाले हैं टॉप फाइव Government job के बारे में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आने वाली अपडेट भी आपको मिलती रहे। तो शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। तो देखिए भाई, तो सबसे पहली वैकेंसी हम लोग चलते हैं यहाँ पर। देखिए, सबसे पहले वैकेंसी जो है आपकी राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की है, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा जूम करता हूं ताकि आपको यहाँ पर क्लियर दिख सके भाई। तो मैंने यहाँ पर इसको जूम कर दिया है, अब आप देख सकते हैं क्लियरली आपको दिख जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं, देखो अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये वैकेंसी जो है वो किसकी वैकेंसी है, देखो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। ये जो वैकेंसी है R S M S S B computer vacancy details आपकी, ठीक है। अब इसमें क्या क्या आपको मांगा गया है, क्या इसकी एग्जाम डेट है, क्या इसका नोटिफिकेशन है, वो देखिए आप लोग। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट डेट्स की हम लोग बात करते हैं। तो एप्लीकेशन जो आपकी यहाँ पर स्टार्ट है वो है आठ नौ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि आठ सितंबर दो हज़ार इक्कीस से आपकी इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट है। लास्ट डेट जो है इसकी वो है सात दस दो हज़ार इक्कीस, यानी कि सात अक्टूबर इसको लास्ट डेट है आपकी। अगर हम बात करते हैं पे एग्जाम फीस की, लास्ट डेट जो है वो कितनी है, सात अक्टूबर ही है। एग्जाम डेट जो है वो दिसंबर में ही होगी भाई इसकी, और एग्जाम डेट जो एडमिट कार्ड है वो भी इसके एग्जाम से पहले यानी कि दिसंबर मंथ के अंदर ही आपको यहाँ पर डिक्लेयर कर दी जाएंगे या रिलीज कर दी जाएंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है। और साथ में आप देखेंगे यहाँ पर कि आपकी एग्जाम डेट भी इन्होंने यहाँ पर फिक्स कर दी है। तो ये आपके लिए बहुत ही बड़ी अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। अगर हम फीस की बात करते हैं तो जनरल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपये फीस रखी गई है, ठीक है। अगर हम ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी वालों के लिए साढ़े तीन सौ रुपये रखी गई है, एससी एसटी वालों के लिए ढाई सौ रुपये रखी गई है। और साथ में इसमें करेक्शन चार्ज अगर आप करते हैं, मान लीजिए आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई है तो उसका तीन सौ रुपये आपका लगेगा अगर आप करेक्शन कोई करते हैं तो बाद में फॉर्म भरने के बाद में, ठीक है। Pay the exam fees through e Mitra centre, debit card, credit card, net banking through आप लोग यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं एज लिमिट की, तो एज जो आपकी काउंट होगी वो होगी एक जनवरी दो हज़ार बाईस से आपकी यहाँ पर एज काउंट होने वाली है। मिनिमम एज की बात करते हैं तो वो है आपकी अट्ठारह साल। अगर आप मैक्सिमम एज की बात करते हैं तो वो चालीस साल। और साथ में हम बात करते हैं आपके एज रिलैक्सेशन की, तो जो भी आपकी कैटेगरी है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, जो भी आपकी कैटेगरी है और जो भी आपको यहाँ पर छूट मिलती है, जैसे हम बात करते हैं एससी एसटी वालों को पाँच साल एक्स्ट्रा मिलती है, ठीक है। और ओबीसी वालों को तीन साल मिलती है, तो वो मिलेगी मिलेगी आपको, ठीक है। अगर वैकेंसी की बात करते हैं तो टोटल यहाँ पर आपकी 250 पोस्ट है, यानी कि ढाई सौ पोस्ट है। और अगर हम बात करते हैं कौन कौन सी पोस्ट है, देखो यहाँ पर एक तो कंप्यूटर की पोस्ट है आपकी, ठीक है। और अगर बात करते हैं नॉन टीएसपी और टीएसपी, दोनों को पोस्ट को डिवाइड किया हुआ है। नॉन टीएसपी के अंदर 220 वैकेंसी है और टीएसपी जो आपके एरिया होते हैं उनके अंदर 30 वैकेंसी है। अगर हम बात करते हैं आपकी क्वालिफिकेशन की, तो अगर आप कंप्यूटर की नॉन टीएसपी की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो देखो तो इसमें आपको बैचलर डिग्री चाहिए विथ मैथमेटिक्स होनी चाहिए, या फिर आपके पास में स्टेटिक्स होनी चाहिए, या फिर इकोनॉमिक्स होनी चाहिए एज ए सब्जेक्ट। और साथ में देखिए ट्रिपल सी एग्जाम पास होना चाहिए from N I E L T से, I T से, और सर्टिफिकेट होना चाहिए ऑफ पार्ट ए बी सी का बाई I S I, ठीक है, कोलकाता। और जी ओ लेवल सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए N I E L I T, और I T I certificate होना चाहिए इन सी ओ पी एस। तो आपके सामने ये पूरी पूरी जो है आपके सामने दे रखी है, जो भी आपके पास में उसके हिसाब से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। देखो इन्होंने अगर कैटेगरी वाइज बात करते हैं तो इसमें जनरल की वैकेंसी 79 है, ई डब्ल्यू एस की 22 है, ओबीसी की 46 है और ई बी सी की यहाँ पर 11 है, एस सी की 35 है, एस टी वालों की 26 है, टी एस पी एरिया के अंदर 30 है और सहारिया की वालों की कितनी यहाँ पर एक वैकेंसी है। टोटल आपकी यहाँ पर 250 वैकेंसी है। तो I hope ये वाली वैकेंसी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो फटाफट से आप लोग इस फॉर्म को आप लोग यहाँ पर फिल कर सकते हैं। देखो सेकंड वैकेंसी की हम लोग बात करते हैं तो सेकंड वैकेंसी आपकी है उत्तराखंड टी ई टी की वैकेंसी भाई, ठीक है, उत्तराखंड के अंदर है। तो देखते हैं भाई, देखो अगली वैकेंसी हमारे पास में है उत्तराखंड टेट की, है ना, टी ई टी बोलते हैं इसको हम लोग, यू टी ई टी यानी कि उत्तराखंड टेट, ठीक है, 2021 का है। तो देखिए इसके अंदर आप लोग क्या क्या इसकी क्वालिफिकेशन है, क्या क्या इसके अंदर फॉर्म की फीस वगैरह रहेगी आपकी। तो मैं जूम करता हूँ उसको पहले। देखिए अगर हम इसकी इंपॉर्टेंट डेट की बात करते हैं तो इसकी जो फॉर्म स्टार्ट होंगे वो एक नौ दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट ऑलरेडी हो चुके हैं और लास्ट डेट जो है इसकी वो है तीस नौ, तीस सितंबर इसकी लास्ट डेट है। तो आप लोग अभी इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लास्ट डेट का इंतजार ना करें वरना आपका सर्वर यहाँ पर डाउन हो सकता है। लास्ट डेट की बात करते हैं तो इसकी तीस नौ है, ठीक है ना। और एग्जाम डेट की बात करते हैं तो अभी तक कोई बताया नहीं गया है, नोटिफाइड कर दिया जाएगा जब भी एग्जाम होगी आपकी। और आंसर की वो तो सब बात की बात है, जब हमारे पास एग्जाम डेट ही नहीं तो आंसर की डेट कहाँ से आएगी, ठीक है। अगर हम फीस की बात करते हैं, देखो फोर पेपर फर्स्ट के लिए है, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए छः सौ रुपये है, एस सी एस टी वालों के लिए तीन सौ रुपये और फोर बोथ पेपर अगर दोनों पेपर जाते हैं जूनियर और प्राइमरी की है, देखो जनरल की ओबीसी है, ईडब्ल्यूएस की हज़ार रुपये है, एस सी एस टी वालों की पाँच सौ है, ठीक है। और आप लोग क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर आप लोग ऑफलाइन मोड भी इसको जो है नेट बैंकिंग वगैरह इनसे आप लोग अपना फीस जो है वो पे कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है।
तो देखो यहाँ पर इसकी जो क्राइटेरिया है वो आपको दे रखा है प्राइमरी लेवल का, आप लोग ये पढ़ लेना, आप लोग टेन प्लस टू होना चाहिए, इंटरमीडिएट, सीनियर सेकेंडरी वगैरह, ठीक है, ये आप लोग खुद ही पढ़ लेना। इसका नोटिस आपको मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, आप लोग वहाँ से अगर देखिए जूनियर लेवल आपका ये वाला, ठीक है, तो ये आप लोग यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। बाकी मैंने आपको बता दिया कि इसकी लास्ट डेट क्या है, फॉर्म फीस कितनी है, वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। तो दो वैकेंसी आपकी यहाँ पर हो चुकी है। अगली वैकेंसी की हम लोग बात करते हैं। अगली वैकेंसी देखो, ये ये तो बहुत ही फेमस वैकेंसी भाई, ये जो मैं आपको वैकेंसी दिखा रहा हूँ ये तो पहले से ही बहुत फेमस है, आपको पता भी होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग वापस देख लेते हैं इसको एक बार, अगर जिस स्टूडेंट ने नहीं देखी है तो। देखो भाई, ये वैकेंसी है अपनी वीओडी की, किसकी है? V O sorry V D O की है ना, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर की वैकेंसी है आपकी, ग्रामीण विकास अधिकारी, ठीक है, ये आपकी पोस्ट है यहाँ पर। तो अगर हम बात करते हैं इसकी, पहले डेट की बात करते हैं, डेट क्या क्या है इसके अंदर। एप्लीकेशन जो फॉर्म स्टार्ट होंगे वो आपके 10 तारीख से स्टार्ट होंगे आपके भाई, यानी कि आज 10 तारीख यानी कि आज की तारीख से, ठीक है, मतलब आज तो ग्यारह हो गई ना आज तो, तो आज ये आ, कल स्टार्ट हो चुके हैं आपके, ठीक है। और लास्ट डेट की बात करते हैं तो 9 अक्टूबर आपकी इसकी लास्ट डेट है। फीस की लास्ट डेट जो है वो भी 9 अक्टूबर ही है। एग्जाम डेट बताई नहीं गई है, एडमिट कार्ड तो बाद में आएंगे, अगर पहले एग्जाम डेट आएगी। और फीस की बात करते हैं तो जनरल और ओबीसी की फीस जो है यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपये है, और ओबीसी की एनसीएल वालों की साढ़े तीन सौ रुपये है, एससी और एसटी वालों के लिए टू फिफ्टी है। करेक्शन चार्ज अगर आप करते हैं इसमें तो आपको तीन सौ रुपये अलग से देने पड़ेंगे, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ पर पेमेंट जो कर सकते हैं वो ई मित्र से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग आप उसमें पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कुल मिलाकर आपको ऑनलाइन ही पेमेंट आपको करना पड़ेगा। एज लिमिट की बात करते हैं तो 1 जनवरी 2020-22 से आपकी यहाँ पर एज काउंट होगी, और उसके हिसाब से आपकी मिनिमम जो एज है वो 18 है, मैक्सिमम 40 है। और बाकी जो एज रिलेक्सेशन आपको मिलता है, जैसे आप एससी में है या एसटी में है तो आपको 5 साल की छूट मिलती है, और अगर आप ओबीसी में है तो 3 साल की मिलती है, तो वो आपकी अलग से है, ठीक है। ये आपकी जनरल वालों की यहाँ पर डेट थी 18 और 40। तो वैकेंसी की बात करते हैं तो वैकेंसी देखो ज़्यादा कम भी नहीं है तो ज़्यादा एक्स्ट्रा भी नहीं है, तीन हज़ार आठ सौ छियानवे यानी लगभग आपकी उनतालीस सौ के आसपास वैकेंसी है इसके अंदर, ठीक है। इनको भी डिवाइड कर रखा है नॉन टीएसपी और टीएसपी एरिया के हिसाब से। नॉन टीएसपी के अंदर तीन हज़ार दो सौ बाईस है और टीएसपी एरिया के अंदर छह सौ चौहत्तर वैकेंसी है, ठीक है। बाकी इसकी हम बात करते हैं क्राइटेरिया की, आपको क्वालिफिकेशन की, तो बैचलर डिग्री चाहिए आपको किसी भी स्ट्रीम के अंदर, कोई दिक्कत नहीं है आपको, किसी भी इंडिया इंडिया में आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं इसको, ठीक है। और साथ में देखो यहाँ पर आपके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए जो आपको बताए गए हैं, या तो आपके पास में ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास में, ठीक है, या फिर आपके पास में आप अगर आप राजस्थान के हैं तो आपके पास में आर एस I T का एक आपका सर्टिफिकेट होगा, वो आप लोग इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी यहाँ पर नंबर 3 वैकेंसी। अगली वैकेंसी हम लोग देखते हैं यहाँ पर, वो है आपकी इंडियन नेवी की वैकेंसी, ठीक है। अगली वैकेंसी आपकी वो है इंडियन नेवी की वैकेंसी है, और ये देखिए इसमें क्या आपको बताया गया है, ठीक है। मैं इसको एक बार जूम करता हूँ, शायद चौथी आपकी वैकेंसी है।
देखिए भाई अगली वैकेंसी में क्या बताया गया आपको, देखिए एक बार। ये जो वैकेंसी है वो नेवी एग्जीक्यूटिव ब्रांच वैकेंसी की डिटेल है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं टोटल वैकेंसी इसमें 181 वैकेंसी है और इसकी जो एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे वो 18 नौ 2021 से होंगे। लास्ट डेट जो है इसकी 5 अक्टूबर है और लास्ट डेट जो कंप्लीट फॉर्म की है वो भी 5 अक्टूबर ही है। एग्जाम डेट अभी पता नहीं है। फीस अगर हम बात करते हैं फीस की तो फीस इसमें कोई भी फीस नहीं है। जनरल ओबीसी एससी एसटी किसी के लिए कोई फीस आपकी यहाँ पर नहीं है इसके अंदर, ठीक है। और देखो यहाँ पर जो पोस्ट है इसको भी डिवाइड किया गया है। जनरल सर्विस हाइड्रोग्राफिक कैडर के अंदर 45 है। एयर ट्रैफिक कंट्रोल एटीसी यानी कि मैन वन दोनों के लिए इसमें चार वैकेंसी है। ऑब्जर्वर के अंदर एट वैकेंसी है, पायलट की पंद्रह है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको वैकेंसी को डिवाइड किया गया है, ठीक है। अगर बात करते हैं इनकी क्वालिफिकेशन की तो सबकी अलग अलग क्वालिफिकेशन है, आप लोग देख सकते हैं। जैसे हम बात करते हैं जनरल सर्विस या हाइड्रोलॉजी कैडर की बात करते हैं तो ये मैन वालों के लिए ओनली आदमी के लिए यानी कि मैन के लिए, ठीक है, मेल के लिए है। तो बीई बी टेक में मांगा गया है किसी भी स्ट्रीम से, बस आपके पास साठ परसेंट होनी चाहिए। और बी टेक में साठ परसेंट तो अगर आपने बी टेक कंप्लीट पास कर लिए तो साठ परसेंट बनी जाती है, आप नहीं चाहोगे तो बन जाएगी आपकी, ठीक है। एज लिमिट आपको दे रखी है इसके अंदर, तो आप लोग देख सकते हैं। तो सभी के अंदर आपकी ज़्यादातर जो है बी और बी टेक मांगी गई है। अगर आपने भर रखा है ये क्वालिफिकेशन आपके पास में है तो आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अगली देखिए, अगली वैकेंसी हमारे पास में जो है वो देखिए वो रेलवे की वैकेंसी है, ठीक है। और ये नोटिस हमारे पास में, मैं इसको एक बार जूम करता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा क्लियर दिख जाएगा। एक मिनट, देखिए भाई अगली वैकेंसी जो है आपकी तो वो है रेलवे बिलासपुर अप्रेंटिस की वैकेंसी है। और इसकी हम बात करते हैं, देखो इंपॉर्टेंट डेट की बात करते हैं तो इसकी जो फॉर्म स्टार्ट है वो 11 सितंबर से स्टार्ट है, लास्ट डेट इसकी 10 अक्टूबर है और कंप्लीट फॉर्म जो लास्ट डेट है वो भी 10 अक्टूबर ही है, ठीक है। एग्जाम डेट मेरिट वगैरह वो बात की बात है, इसमें बताई नहीं गई अभी। एप्लीकेशन फीस देखो जनरल ओबीसी के लिए जीरो है, एससी एसटी पीएच वालों के लिए जीरो है, यानी कि सभी कैटेगरी फीमेल वालों के लिए भी जीरो है, सभी के लिए जीरो है, कोई फीस नहीं मांगेगी आपसे। बड़ा अच्छा फॉर्म है तो, ठीक है। एज लिमिट की बात करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे एक जुलाई 2021 से आपकी यहाँ पर एज काउंट हो रही है, ठीक है। और मिनिमम जो एज है वो 15 साल है और मैक्सिमम जो एज है इसमें 24 साल है। बाकी एज रिलेशन आपको मिल जाएगा अगर आप कैटेगरी के हिसाब से आपको, ठीक है। ओबीसी वालों को तीन साल का मिलता है, एससी एसटी वालों को पाँच साल का मिलता है, ठीक है। वैकेंसी टोटल यहाँ पर 432 वैकेंसी है। और देखो यहाँ पर जनरल की 180 है, ईडब्ल्यूएस की सैंतीस है, ओबीसी की 121 है, एससी वालों की 64 है, एसटी वालों की यहाँ पर 30 है, यानी कि कुल मिलाकर के आपके पास में जो है वो 432 वैकेंसी यहाँ पर आपको दी गई है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं इसकी योग्यता की बात करते हैं तो आपके पास में क्लास टेंथ होनी चाहिए, ठीक है, या मैट्रिक विद आईटीआई होनी चाहिए, एनसीवीटी सर्टिफिकेट होना चाहिए इन रेट जो आपकी ट्रेड है उसके अंदर, ठीक है।
देखो अगली जब आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, पोस्ट नेम देखा आपको सी ए पी जो वैकेंसी है उनकी आपको रखिए यहाँ पर डिटेल वगैरह, तो आप लोग यहाँ पर देख लेना भाई कौन कौन सी वैकेंसी है, प्लम्बर की, कारपेंटर की, ठीक है, जो वैकेंसी आपकी वो आप लोग यहाँ पर दे सकते हैं और उसी के हिसाब से आपके पास में वो ट्रेड होनी चाहिए, उसका सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। तो ये थी भाई आज की टॉप फाइव वैकेंसी जो मैंने आपको यहाँ पर बता दी है। I hope ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आई है तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर करके जरूर जाना। और अगर आप चाहते हैं कि सारी अपडेट आपको मिलती रहे, कोई भी वैकेंसी हो, कोई भी अपडेट हो या कोई भी रिजल्ट आता है, सारी अपडेट मैं आपको यहाँ पर देता हूँ। साथ में शाम को छः बजे मैं आपको मैथ्स पढ़ाता हूँ, आप किसी भी कॉम्पिटिशन की तैयारी कर सकते हैं। और सुबह ग्यारह बजे आपको पढ़ाता हूँ रीजनिंग। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ में, सब्सक्राइब करना ना भूलें सभी लोग, बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, ओके।